आप देख रहे हैं ये देश है हमारा AmishDevgan के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूँ AmishDevgan. क्या देश में समान नागरिक कानून लागू करने का वक्त यानी टाइम आ गया है? क्योंकि बार-बार यह कहा जाता है कि कानून सबके लिए एक जैसा होना चाहिए, धर्म के आधार पर नागरिकों में कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। हमारे संविधान ने भी हर नागरिक को एक समान अधिकार दिया है, किसी को कम या किसी को ज्यादा नहीं। फिर नागरिक कानून के मामले को अलग-अलग धर्मों के चश्मे से क्यों देखा जाता है? हालाँकि समान नागरिक कानून की चर्चा शुरू होते ही ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने विरोध का बड़ा मोर्चा खोल दिया। इसे अल्पसंख्यक विरोधी और संविधान विरोधी कहा जा रहा है। इतना ही नहीं, बोर्ड ने एक चिट्ठी जारी करते हुए केंद्र सरकार से अपील की कि UCC पर कोई कदम उठाया ना जाए, क्योंकि मुसलमान इसे कतई स्वीकार नहीं करेंगे। इस बीच उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल की सरकार समान नागरिक कानून के पक्ष में सीधा संदेश दे चुकी है। सवाल है, जब बाबा साहब, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर से लेकर इलाहाबाद हाई कोर्ट तक ये कह चुके हैं कि समान नागरिक कानून आवश्यक है, जरूरी है, तो फिर कुछ लोग विरोध का झंडा धर्म के नाम पर क्यों बुलंद कर रहे हैं? आज इसी सवाल पर जनता के बीच एक युवा संवाद होगा, बड़ा संवाद होगा। हिंदू या मुसलमान, सबके लिए एक ही विधान।
अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
क्या देश में समान नागरिक कानून लागू करने का वक्त आ गया है? ये सवाल आते ही चौतरफा वार पलटवार शुरू हो चुका है।
कि सदन में हम इसका विरोध करेंगे, बगैर चर्चा के कोई भी बिल पास नहीं होगा। जनता के मुद्दों से भागने के लिए इस तरीके के मुद्दों को भारतीय जनता पार्टी जानबूझ के लेके आई।
Uniform Civil Code देश के हित में नहीं है, देश के तमाम समुदायों के हित में नहीं है, इसलिए इस तरह का कोई फैसला करना, अ, गलत होगा।
ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इसके विरोध में पत्र जारी किया। इस चिट्ठी में केंद्र सरकार से आग्रह किया गया कि वो UCC पर कोई भी कदम उठाने से परहेज करे। बोर्ड का कहना है कि ये पूरी तरह से अल्पसंख्यक विरोधी और संविधान विरोधी है और मुसलमान इसे कतई मंजूर नहीं करेंगे।
समय समय पे जैसे जैसे समाज आगे बढ़ रहा है तो समाज की ज़रूरतों को देखते हुए हमको कई चीज़ें, नई चीज़ें लान, लानी पड़ती हैं, कई पुरानी चीज़ें, अ, को और सुधार करना पड़ता है।
देश के संविधान में कहा गया है कि हर नागरिक का एक समान अधिकार है। खुद डॉक्टर अंबेडकर मानते थे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की कोशिश करनी चाहिए। यहाँ तक इलाहाबाद हाई कोर्ट भी कह चुका है कि समान नागरिक संहिता देश की जरूरत है, तो फिर इसका विरोध क्यों हो रहा है? आज इसी पर जनता के बीच सबसे बड़ा संवाद, हिंदू या मुसलमान, सबके लिए एक विधान।
व्यूअर्स, आज की जो ये चर्चा है, आज का जो ये संवाद है, ये बेहद महत्वपूर्ण है। इसीलिए मैं आपसे भी मुखातिब हो रहा हूं और करोड़ों अपने व्यूअर्स के साथ भी मुखातिब हो रहा हूं। UCC यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये क्यों जरूरी है? क्या इसके, इसको लाने का वक्त अब आ गया है? ये कई महत्वपूर्ण सवाल है। आज इन्हीं सवालों के साथ मैं अपने पैनल के पास जाऊंगा। मेरे साथ आज की चर्चा में जुड़ रहे हैं शहजाद पूनावाला, जो कि प्रवक्ता है, नेता है भारतीय जनता पार्टी के। जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन करिए। मेरे साथ शादाब, शादाब चौहान है, पीस पार्टी के प्रवक्ता है, नेता है, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ तस्लीम रहमानी है, एमपीसीआई के जाने माने मुस्लिम स्कॉलर है, आपका भी अभिनंदन है। मेरे साथ सुबुही खान है, जानी मानी सामाजिक कार्यकर्ता है और वकील भी है पेशे से, उनका भी अभिनंदन है। तो आप तमाम लोगों का अभिनंदन है और आपका भी अभिनंदन है इस देश के युवाओं का, तो आपके लिए भी जोरदार तालियां। मैं इस चर्चा को शुरू करने से पहले चार व्यूज लेना चाहता हूं आप लोगों के कि आप लोग अपना एक एक करके हाथ खड़ा करें और आपको लगता है कि क्या इस देश के अंदर हिंदू या मुसलमान सबके लिए एक विधान होना चाहिए, हाँ या ना? एक एक करके अपनी बात को रखें। मैडम पहले आप।
मुझे लगता है एक ही कानून होना चाहिए, क्योंकि क्या हिंदू क्या मुस्लिम क्या मुसलमान, हम इन देश भारत में रहते हैं, भारत एक भारतीय नागरिकता क्या है, भारतीय, तो एक कानून होना चाहिए सब।
हिंदू या मुसलमान कानून जो होना चाहिए वो एक ही होना चाहिए, आपको लगता है? आप क्या कहना चाहते हैं?
जी बिल्कुल, मैं भी चाहता हूँ कि संविधान सबके लिए एक होना चाहिए, क्योंकि हिंदू मुसलमान सिख ईसाई जो भी हो, सबका एक ही कानून रहेगा तो हमारा देश एक परंपरा एक एक जाति प्रथा से उठकर हम सोच सकेंगे और एक साथ हम चल सकेंगे।
एक जी जी जी, आपको क्या लगता है?
सर हमारा कहना यह है कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाईचारा ये बना रहना चाहिए और जो हमें बीच में तोड़ने की कोशिश कर रहा है सर उनसे
तो ये भाईचारा बढ़ाने के लिए तो एक विधान लेके आया जा रहा है।
जी जी जी। हम इससे हम इससे सहमत हैं।
आपको आप सहमत है इससे? जी,
हम इससे सहमत हैं कि हर किसी के लिए सहमति का है ये, इसका हम सम्मान करते हैं।
इसका सम्मान करते हैं। आप भी सहमत है?
मैं कह रहा हूँ हिंदू जो मुसलमान, ये हमारे मुसलमान भाई हैं, हम भी कह रहे हैं कल को कल को ऐसा काम ना हो, ये जो पार्टी कर रही है ये बहुत गलत कर रही है।
जी। कौन?
ये जो बीजेपी वाले जो कर रहे हैं, ये ये मैडम बता हमारे बताएंगे, ये बीजेपी hindu musalman अलग अलग कर रहे हैं ना, ये बहुत गलत कर रहे हैं।
नहीं, पर ये तो hindu musalman के लिए एक कानून लेके आ रहे हैं, अलग अलग अभी है।
दो दो हज़ार चौदह से पहले हम भी hindu musalman रहते थे, अब ये, ये अब अब कैसा हो रहा है?
अच्छा, ठीक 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 है, ये पॉइंट, ये पॉइंट आपका है, मैं आपके पास आ रहा हूं।
2014 से पहले कुछ नहीं होता था। 2014 से पहले 370 भी थी इस देश के अंदर। 2014 से पहले सब कुछ था इस देश के अंदर, लेकिन 2014 के बाद समाप्त क्यों हो रही है ये चीजें? मैं इस चर्चा को शुरू करता हूं और शुरुआत शादाब चौहान आपसे करता हूं। 50 सेकंड के अंदर क्या आपको लगता है कि 2014 के बाद से शुरू हो रहा है या आपको लगता है यूनिफॉर्म सिविल कोड इस देश की अब जरूरत है?
यूनिफॉर्म सिविल कोड एक सेकुलर भारत जिसके लिए पूरी दुनिया में पहचाना जाता है, उससे एक हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ता हुआ कदम है जिसमें मुसलमानों और तमाम लोगों पर, दलितों पर अत्याचार किया जाए। दूसरी चीज ये है कि हाँ मैं बता रहा हूं, यूनिफॉर्मिटी हमारा कल्चर नहीं है और यहां मुसलमानों के ही लॉज नहीं है, दलित भाइयों के अपने पर्सनल लॉज हैं, आदिवासी भाइयों के अपने पर्सनल लॉज हैं।
कैसे समझाइएगा भी कैसे?
दूसरी चीज, joint Hindu family tax rebate, जो Hindu family joint family business करती है उसको टैक्स रिबेट मिलता है, क्या उसको खत्म कर देंगे? क्या दलितों से और ओबीसी से उनका रिजर्वेशन खत्म करके कोई यूनिफॉर्म खड़ा कर देंगे? दूसरी चीज, हमारे यहां अगर कोई अपराध करता है क्रिमिनल में सबके लिए यूनिफॉर्म लॉ है, लेकिन सिविल में कौन क्या खाएगा क्या पहनेगा। अभी मैडम ने कहा कि एक भारत है तो एक कानून होना चाहिए, अगर कोई अपराध करता है तो सबके लिए बराबर का कानून है कि शादी आप कैसे करेंगी और मैं कैसे करूंगा, ये मेरा पर्सनल राइट है, ये आपको चुनने का अधिकार होना चाहिए। दूसरी चीज, अगर आर्टिकल 14 की बात की जाती है राइट टू इक्वालिटी की, अगर राइट टू इक्वालिटी आएगा तो यहां आज भी भारत के संविधान में मुसलमान को दलित नहीं माना जाता, ईसाई को दलित नहीं माना जाता। उस जो बदलाव है, जो भेदभाव है, उसके खिलाफ कितने लोग आवाज उठाएंगे यूनिफॉर्मिटी के लिए सवाल।
आपके कई इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लेकिन आप कहते हैं कि देश सेक्युलर होना चाहिए, कानून धर्म के हिसाब से होने चाहिए। सुबुही खान, मैं आपके पास आता चाहता हूं, मैं फिर उसके बाद पॉलिटिकल चर्चा को आगे बढ़ाऊंगा। बतौर वक्ता, यानी आप एडवोकेट है, बतौर अधिवक्ता, क्या आपको लगता है कि इस देश में एक विधान जरूरत नहीं है और यह कॉम्युनल एजेंडा है मोदी गवर्नमेंट का, शहजाद पूनावाला की पार्टी का?
जी जी अमीश, देखिए, हर देश में common civil code होता है, हर देश में कॉमन क्रिमिनल लॉ होती है। भारत में एक अलग-अलग रिलीजन्स या पंथ के आधार पर अलग-अलग कानून चलने के कारण बहुत सारी समस्याएं जन्म ले रही हैं। शादाब भाई ने लोगों को कंफ्यूज करने के लिए कुछ बातें बोली, तो मैं बहुत सिंपल भाषा में बताना चाहती हूँ कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब होता है सिविल लॉज में परिवर्तन, और सिविल लॉज में हमारी गार्जियन, गार्जियनशिप एंड कस्टडी के मैटर्स आते हैं, मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स आते हैं, जमीन जायदाद या विरासत के मसले आते हैं। लेकिन ये सिर्फ एक सिविल लॉ पर खत्म नहीं हो जाता है। आज हमारे देश में अलग-अलग रिलीजन की अलग-अलग सिविल लॉज चल रही हैं, उसके कारण कितने अपराध जन्म लेते हैं। अमीश, मैं एक मुसलमान महिला होने के नाते आपको सिर्फ चार उदाहरण देना चाहती हूँ। हैदराबाद में आज भी अरब से आके 80-80 साल के शेख 12-12 साल की बच्चियों के साथ शादी करते हैं मिस्यार मैरिज के नाम पर। हमारे देश की क्रिमिनल एक्ट, पॉक्सो एक्ट का वायलेशन करते हैं, दुष्कर्म करते हैं माइनर बच्चियों के साथ। ट्रिपल तलाक आप दे देते थे, आप डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट का वायलेशन करते हैं, हलाला आप करते हैं, आप एक कमोडिटी की तरह मुसलमान महिला को आपस में एक्सचेंज करते हैं पुरुष, आप रेप करते हैं एक महिला का उसकी छत के नीचे, अपनी पर्सनल लॉज के नाम पर। वक्फ एक्ट चल रही है अमीश, देश की लाखों प्रॉपर्टीज वक्फ के नाम पर वक्फ माफिया अपने कब्जे में करे हुए
जी जी जी। तो जी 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 मैडम जी।
हाँ तो।
हैं, जो मुसलमान बच्चों की एजुकेशन।
टाइम लिमिट टाइम लिमिट को फॉलो कर।